मेरा गांव मेरा देश, देखते रहिए Aap Ka Sandesh. ताजा खबरों के साथ हवा सिंह चहल। हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं हवा सिंह चहल, संपादक Aap Ka Sandesh. दोस्तों, आज 19 जनवरी है और रविवार का दिन है 2020। आज मैं दिल्ली न्यूज़ अपडेट की कड़ी में मुख्य समाचार बताना चाहता हूं। सरकार ने कहा, जम्मू कश्मीर में अनुच्छेद 370 रद्द किए जाने के बाद एक नए युग की शुरुआत हुई। यह बदलाव आने वाले वर्षों में एक मिसाल साबित होगा। जम्मू कश्मीर में प्रीपेड मोबाइल सेवाएं बहाल कर दी गई हैं। गृह मंत्री अमित शाह ने कांग्रेस पर धर्म के आधार पर देश को बांटने का आरोप लगाया है। राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजीत डोभाल ने श्रीलंका के राष्ट्रपति गोटाबाया राजपक्षे से दोनों देशों के बीच रणनीतिक सहयोग बढ़ाने पर चर्चा की है। गुवाहाटी में खेलो इंडिया युवा खेलों में असम की शिवांगी शर्मा और कर्नाटक की खुशी दिनेश ने तैराकी में तीन तीन स्वर्ण पदक जीते। भाजपा के कार्यकारी अध्यक्ष जद-, जगत प्रकाश नड्डा ने विपक्ष पर नागरिकता संशोधन कानून के मुद्दे पर वोट बैंक की राजनीति का आरोप लगाया है। केंद्रीय भारी उद्योग मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने आज बिजली उद्योग से कहा है कि वह बिजली के उपकरणों की गुणवत्ता पर ध्यान केंद्रित करे। उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू ने पूर्व ऑलराउंडर खिलाड़ी बापू नाडकर्णी के निधन पर शोक व्यक्त किया है। प्रधान न्यायाधीश शरद बोबडे ने कहा कि नागरिकता केवल लोगों के अधिकार के बारे में नहीं है, बल्कि समाज के प्रति उनकी जिम्मेदारियों से भी जुड़ा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी परीक्षा पे चर्चा कार्यक्रम में 2000 से अधिक विद्यार्थियों, अध्यापकों और अभिभावकों से वार्तालाप करेंगे। अंतर्राष्ट्रीय खबरें। पाकिस्तान के पूर्व राष्ट्रपति परवेज मुशर्रफ को आत्मसमर्पण किए बिना अपील करने का अधिकार नहीं। कनाडा के प्रधानमंत्री ने ईरान से विमान गिराने के बाद मिले क्षतिग्रस्त ब्लैक बॉक्स को फ्रांस को देने को कहा है। अफगानिस्तान के बामियान प्रांत में पुरातत्व स्थलों को जलवायु परिवर्तन से खतरा है। रूस ने ईरान और अमेरिका से तनाव कम करने को कहा है। यूक्रेन के प्रधानमंत्री ओलेक्सी आनशारुक ने इस्तीफा दे दिया है। अब खेल जगत की कुछ खबरें। भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच तीसरा और अंतिम एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट मैच आज बेंगलोर में 1:30 बजे खेला जाएगा। अब राज्य के समाचार। उपराज्यपाल ने दिल्ली पुलिस आयुक्त को राष्ट्रीय सुरक्षा कानून के अंतर्गत किसी भी व्यक्ति को हिरासत में रखने का अधिकार दे दिया है। दिल्ली में न्यूनतम तापमान 8.4 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया। मुंबई विस्फोट मामले के दोषी जलीस अंसारी से पूछताछ के दौरान कुछ चौंकाने वाली बातें सामने आई हैं। अंसारी को उत्तर पुलिस के विशेष कार्यबल ने शुक्रवार को गिरफ्तार किया था।
राजीव बिंदल हिमाचल प्रदेश के भाजपा अध्यक्ष बनाए गए हैं। तमिलनाडु पुलिस के विशेष सब इंस्पेक्टर की हत्या के मामले में दो संदिग्ध आतंकवादियों पर मामला दर्ज। बंबई नगर निगम के पूर्व मुख्य इंजीनियर के आवास पर प्रवर्तन निदेशालय का छापा। शबाना आजमी की दुर्घटना की खबर दुखद है। उन्होंने कहा कि वे उनके जल्द स्वस्थ होने की कामना करते हैं। शिक्षक समाज एजुकेशन न्यूज़ ग्रुप से खबरें और अब आपको कुछ राज्य की खबरें हरियाणा की। अंतर्राष्ट्रीय सरस्वती महोत्सव 27 से 29 जनवरी तक पर्यावरण को सुरक्षित रखने का संदेश देने के लिए इको फ्रेंडली होगा समारोह। चंडीगढ़ से खबर, हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने सभी महापौरों और आयुक्तों को 31 मार्च को 2020 को मेरा शहर जगमग शहर के उद्देश्य को हासिल करने के लिए सभी स्ट्रीट लाइटों को समयबद्ध तरीके से एलईडी से बदलने के निर्देश दे दिए हैं। करनाल के पूर्व भाजपा सांसद अश्विनी चोपड़ा का देहांत हो गया है। लंबे समय से कैंसर से जूझ रहे थे। चंडीगढ़ सीएम मनोहर लाल ने अश्विनी कुमार चोपड़ा निधन पर किया शोक व्यक्त। चंडीगढ़ जनगणना 2021 पर टिका गोहाना को जिला बनाने का फैसला, मुख्य सचिव बोली, शर्तें तो पूरी हों। अंबाला विद्यार्थियों से भरे ऑटो को इनोवा ने मारी टक्कर, तीन बच्चे घायल, एक को लगी ज़्यादा चोटें। करनाल से खबर, एनसीसी एयर विंग के कैडेटों ने सीखे सड़क सुरक्षा गुर, दोपहिया वाहन चलाने की बारीकियाँ। फतेहाबाद परिवहन मंत्री ने बल्लभगढ़ बस स्टैंड पर की छापेमारी, अवैध रूप से चल रही सात बसों को जब्त कराया। पानीपत अंबाला सीएम ने मेयरों और नगर आयुक्तों के साथ बैठक की। नगर निकाय मंत्री अनिल विज नहीं थे मौजूद, वह घर पर सुन रहे थे जनता की समस्याएँ। भारतीय जनता पार्टी चंडीगढ़ के नवनिर्वाचित प्रदेश अध्यक्ष अरुण सूद ने विधिवत रूप से कार्यालय पहुंचकर काम की शुरुआत कर दी है। पंचकुला से खबर, बीजेपी जिला पंचकुला एक संगठनात्मक चुनाव के लिए चुनावी अधिकारियों की बैठक आयोजित। चंडीगढ़ दिल्ली से खबर है, चुनाव में बड़ी ज़िम्मेदारी निभाएँगे हरियाणा भाजपा के नेता, आज होगी बड़ी बैठक। अगली खबर, कुरुक्षेत्र से बारिश ओलावृष्टि से फ़सलों को जो नुकसान हुआ है, उसमें मुआवजे के आदेश दे दिए गए हैं। इसके अलावा और भी बहुत सी खबरें हैं, वो हम आपको बाद में बताएँगे। और इन खबरों को सुनने के लिए आपका संदेश चैनल को आप सब्सक्राइब करें, लाइक करें और आपको पसंद आए तो इसको कोई कमेंट ज़रूर करें, क्योंकि कमेंट करने से ही हमें पता लगता है कि आपको ये चैनल कैसा लगा। तो इन सब बातों के साथ मैं आपको कुछ और खबरें बता दूँ। कुरुक्षेत्र बारिश और ओलावृष्टि फ़सलों भारी नुकसान, तीस हज़ार प्रति एकड़ मुआवजा देने की मांग उठा दी है। चंडीगढ़ सीआईडी विवाद पहुँचा हाईकमान के पास, अब दिल्ली चुनाव के बाद ही होगा निपटारा। चंडीगढ़ से खबर है, हरियाणा पुलिस को पंजाब के समान वेतन देने पर विचार करेगी कमेटी, यह अनिल विज ने कहा है।
चंडीगढ़, पंजाब, हरियाणा हाईकोर्ट की सिफारिशों पर हरियाणा सरकार ने 24 सिविल जजों को पदोन्नति देकर एडिशनल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज के रूप में नियुक्त किया। ये Haryana educational update Facebook page से खबरों में मदद ली गई। जो ही कोई नई खबर आपको सुनाने के लिए हमारे पास आएगी, हम तुरंत आप तक पहुंचाना प्रयास करेंगे। आपका संदेश को चैनल को सब्सक्राइब करें और आपका संदेश अखबार के भी सदस्य बने। इन्हीं शब्दों के साथ नमस्कार, धन्यवाद।